Good morning students of class seven. आज मैं आप लोगों को संस्कृत का पाठ चार पढ़ाने जा रहा हूँ, जिसमें <clears throat> मैं आपको एक कथा बताऊंगा, कहानी बताऊंगा, जो कि है आपके ये पाठ का जो है शीर्षक है वह है गृध्रमार्जारकथा, अर्थात गिद्ध और बिलाव की कहानी। आइए अब मैं आपको <clears throat> इस कहानी को बता दूं। जैसा कि आप देख रहे हैं दिया गया है, एकस्मिन् पर्वते एकः विशालः शाल्मली वृक्षः आसीत्। देखिए, एकस्मिन्, एकस्मिन् पर्वते एकः विशालः शाल्मली वृक्षः आसीत्, अर्थात एक पर्वत पर एक विशाल सेमल का पेड़ था। सेमल आप लोग आ, ये जानते होंगे, सेमल का पेड़ होता है वो कॉटन ट्री होता है ना, मतलब इंग्लिश में जिसको कहते हैं वो कपास का पेड़, वही हुआ सेमल ट्री। तो अब आपको <clears throat> मैं आगे ले चलता हूँ। अब इसमें आप देख रहे हैं, तत्र जरदगवो नाम वृद्धः गृध गृध्रः वसति स्म, अर्थात तत्र, तत्र का मतलब होता है वहाँ, जरदगव नाम का एक बूढ़ा गिद्ध, गिद्ध जो है एक पक्षी का नाम, पक्षी है जो बहुत ही ऊंचाई पर आकाश में उड़ता रहता है और वो मांसाहारी पक्षी है, मतलब वो अन्य पशुओं का जो है वो मांस खाता है। तो तत्र जरदगवो नाम वृद्धः गृध्रः वसति अस्म, अर्थात वहाँ जरदगव नाम का एक बूढ़ा गिद्ध रहता था। उस गिद्ध का नाम क्या था? जरदगव, याद रखना। अब देखिए, अन्य ख, अन्ये खगाः तस्मै जरदगवाय स्वाहारात किंचित किंचित यच्छन्ति स्म। अन्य दिया गया है कि अन्ये खगाः अर्थात अन्य पक्षियां, तस्मै जरदगवाय अर्थात उस जरदगव के लिए, स्वाहारात किंचित किंचित यच्छन्ति स्म, अर्थात अपने भोजन से उसे थोड़ा थोड़ा दिया करती थी। सो अपि खग शिशूनाम, देखिए सो अपि खग शिशूनाम रक्षणम करोति स्म, वह भी पक्षी के बच्चों को रक्षा किया करता था। अब आइए एकदा दीर्घकर्णौ नाम एकः मार्जारः खगशिशून् खादितुं तत्र आगतवान। दिया गया, देखिए, तत्रागतवान। एकदा दीर्घकर्णौ नाम एकः मार्जारः, अर्थात एक दिन दीर्घकर्णौ लंबे कानों वाला, एकः मार्जारः अर्थात एक बिलाव, खग शिशून खादितुम तत्रागतवान अर्थात पक्षी के बच्चों को खाने के लिए वहां गया। अब देखिए, तम दृष्ट्वा शिशवः भयेन कोलाहलम कृतवन्तः। तम दृष्ट्वा शिशवः अर्थात उसको देखकर सभी बच्चे भय से शोरगुल करने लगे। तत् श्रुत्वा जरद्गवः मार्जारं पृष्टवान। तब फिर क्या होता है, देखिए, यह सुनकर जरदगव विलाव से पूछा, कह त्वम अर्थात तुम कौन हो, अत्र कथम आगतवान अर्थात यहाँ क्यों आए हो। सो अवदत अहम मार्जारः। देखिए फिर है सो अवदत, उसने कहा, अहम मार्जारः अर्थात मैं बिलाव हूं। फिर <clears throat> गृद्धोर अवदत, अब है गिद्ध बोला, मार्जारा मांस प्रिया भवन्ति अर्थात बिलाव तो मांस के प्रेमी होते हैं। अत्र पक्षी शावकाः निवसन्ति अर्थात यहाँ पक्षी के बच्चे रहते हैं। अतः दूरम गच्छ अन्यथा त्वाम मार मारयिष्यामि, इसलिए दूर चले जाओ नहीं तो तुम मारे जाओगे। फिर देखिए अब है मार्जारो अवदत, मार्जारो अवदत बिलाव ने बोला, अहम गंगायाम नित्यम स्नात्वा अहिंसा व्रतम आचरामि अर्थात मैं गंगा में प्रतिदिन स्नान कर अहिंसा व्रत का पालन करता हूँ। भवान अतीव धर्म परायणः इति जानामि। देखिए दिया गया है कि भवान अतीव धर्मपरायणः इति जानामि, इसलिए यहाँ मैं धर्म की बातें सुनने के लिए आया हूँ। अतोत्तर दिया गया, देखिए अतोत्र धर्म वार्तां श्रोतुम आगतवान अस्मि।
फिर है अस्ति, देखिए फिर दिया गया है आपको अस्ति मम विचारः अहिंसा परमो धर्म। फिर आ, दिया गया है कि मेरा विचार है कि अहिंसा सबसे बड़ा धर्म होता है। फिर आइए अगले पैराग्राफ में, गृध्रस्य मनसि विश्वासः जातः, अर्थात गिद्ध के मन में विश्वास जाग गया। ततः सः मार्जारः प्रतिदिनं खगशिशून् कोटरं नीत्वा खादति स्म। उसके बाद वह बिलाव प्रतिदिन पक्षी के बच्चों को खोह में ले जाकर खाता था। खोह वह पेड़ का जो कोटर होता है उसको कहते हैं। क्रमशः शिशूनाम अभावेन चिंतिताः खगाः इतस्ततः अन्वेषणं कृतवन्तः। अर्थात धीरे धीरे बच्चों के अभाव से चिंतित पक्षीगण इधर उधर खोजबीन किया। तब देखिए, ते वृक्ष कोटरे अस्थिनी दृष्टवन्तः, अर्थात ते, ते मतलब वे सब, सह तौते होता है ना, तो ऐसे कह सकते हैं वे सब या फिर उन सबने। देखिए तो ते वृक्ष कोटरे अस्थिनी दृष्टवन्तः, अर्थात उन सबने वृक्ष के खोह में हड्डियाँ देखे, मतलब बहुत सारी हड्डियों को देखा। ते चितवन, अब दिया गया ते चिंतितवन्तः यत जरद गवः एव, एव शिशून खादितवान। उन सबने सोचा, यह दिया गया उन सबने सोचा कि यह जरद गव ही बच्चों को खाया है। अतः मिलित्वा ते तम जरदगमम हतवन्तः। इसलिए देखो, इसलिए वे सभी आपस में मिलकर उस जरदगव को ही मार दिया। फिर है अतएव कथ्यते, इसलिए कहा जाता है, अतएव कथ्यते अर्थात इसलिए कहा जाता है। अज्ञात कुलशीलस्य वासो देयो न कस्यचित्। अज्ञात कुलशीलस्य, अज्ञात कुलशीलस्य वासो देयो न कस्यचित्, अर्थात किसी अनजान वंश वाले को कभी भी अपने निकट आश्रय नहीं देना चाहिए, मतलब अपने पास नहीं रहने देना चाहिए। कोई भी, मतलब कहने का अर्थ, कोई भी अनजान व्यक्ति हो, अनजान ये हो तो उसको जो है कभी भी अपने निकट में रहने नहीं देना चाहिए, उसे आश्रय नहीं देना चाहिए। ओके, अब आइए आगे मैं ले चलूँ आपको। <clears throat> यहाँ पर कुछ शब्द संग्रह दिए गए हैं, इस शब्द संग्रह को आपको पढ़ के अच्छी तरह से याद करना है, वो मैं पढ़ के बता देता हूँ आपको। <clears throat> देखिए, गृद्धर मार्जार कथा अर्थात गिद्ध और बिलाव की कहानी या कथा। शालमली वृक्ष सेमल का पेड़। स्वाहारात इसका विग्रह हुआ स्वजोर आहारात यानी अपने भोजन से। यच्छन्ति अश्म यानी देते थे। सो अपि अर्थात वह भी, इसका विग्रह सहजोर अपि अर्थात सो अपि। खग शिशुनाम पक्षियों के बच्चों की, रक्षणम यानी बचाव, मार्जारह अर्थात बिलाव, खादितुम खाने के लिए। फिर आगे देखिए, तत्रागतवान यानी तत्रागतवान दिया गया, वहां आया, तत्र जोड़ आगतवान। कोलाहलम अर्थात शोरगुल, कृतवन्तः यानी किया, पृष्ठवान यानी पूछा, मांस प्रिया अर्थात मांस प्रेमी, मारयिष्यामि मारूंगा, स्नात्वा नहाकर, अहिंसा व्रतम अहिंसा का संकल्प, अतीव बहुत अधिक, इसका विग्रह होगा अति जोड़ ईव। फिर आगे देखिए, धर्मपरायण अर्थात धार्मिक, श्रोतुम सुनने के लिए, विचारः यानी विचार, मनसी मन से, जातः अर्थात जागा या फिर जन्मा। अब देखिए कोटरम अर्थात खोह, जो होल होता है, छेद होता है पेड़ के, आ, ये जो टहनियों में जो या तना में जो है उसका जो है छेद होता है वो। नित्वा अर्थात ले जाकर, अभावेन अभाव के कारण, चिंतिता अर्थात परेशान, इतस्ततः अर्थात इधर उधर, इसका विग्रह करेंगे संधि तो इतः जोड़ ततः। फिर है अन्वेषणम अर्थात खोज, और इसका विग्रह हो जाएगा अनुजोरेशनम। अस्थिनी यानी हड्डियां, दृष्टवन्तः देखा, खादितवान अर्थात खाया, हतवन्तः मारा, अज्ञात कुलशीलस्य अनजान वंश और स्वभाव वाला, वासोदेयो न यानी आश्रय नहीं दिया जाना चाहिए, वासः जोर देयः चोर न।
कस्यचित अर्थात किसी। फिर आगे देखिए, पढ़ें और समझें। यहाँ पर दिया गया विसर्ग संधि, स्वर या व्यंजन वर्णों के, आपको ये याद रखना होगा, स्वर या व्यंजन वर्णों के संयोग से विसर्ग में जो विकार होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे देखिए, सह जोड़ अवदत, इसका जो ये विग्रह है सो अवदत, सो अवदत का विग्रह हो गया सह जोड़ अवदत। मार्जारः जोड़ च अर्थात मार्जार मार्जारश्च। फिर है वासः देयः न, वासः जोड़ देयः जोड़ न अर्थात वासो देयो न। अतः जोड़ अत्र अर्थात अतोत्र। तो अब देखिए क्तवतु प्रत्यय, इसके बारे में आप समझ लीजिए। भूतकाल, ये तो आपने पढ़ा होगा इंग्लिश में, जिसको पास्ट टेंस कहते हैं और उसी को जो है संस्कृत में लंग लकार बोलते हैं। तो भूतकाल की क्रियाएं धातु में क्तवतु प्रत्यय जोड़कर भी बनाई जाती है, यानी भूतकाल की क्रिया जो होगी उसका क्रियाएं जो धातु, ये जो भूतकाल की क्रियाएं धातु में, जो भूतकाल की क्रिया धातु होती है उसमें क्तवतु प्रत्यय जोड़कर भी जो है हम लोग उसको भूतकाल में बदलते हैं। इनका प्रयोग लंग लकार के रूपों की अपेक्षा सरल होता है। लंग लकार का जो रूप होता है उसकी अपेक्षा आसान होता है। पुरुष भेद में <clears throat> पुरुष भेद से इनमें भिन्नता नहीं आती है, मतलब किसी प्रकार की भिन्नता, कोई भिन्नता नहीं होती है। यथा अहम गतवान, ये उत्तम पुरुष हो गया, अहम मैं, अहम गतवान। <coughs> वैसे ही है त्वम गतवान, मध्यम पुरुष में देख लीजिए जरा सा भी बदलाव नहीं है, सब एक समान चलेगा, अहम गतवान। लेकिन अगर आप इसका अगर लंग लकार के आधार पर बनाते हैं तब उसमें वो बदलाव आता, पुरुष में प्रथम पुरुष में अलग होता है उसके साथ धातु रूप, मध्यम पुरुष में अलग और उत्तम पुरुष में अलग। लेकिन अगर कत-, क्तवतु प्रत्यय जोड़कर बनाई जाती है तो उसमें पुरुष में कोई बदलाव नहीं होगा। अहम गतवान, ये उत्तम पुरुष का वाक्य हो गया। वैसे ही मध्यम पुरुष में त्वम गतवान, और फिर है यहाँ बालकः गतवान प्रथम पुरुष का वाक्य। किंतु लिंग और वचन के भेद से इनके रूप बदल जाते हैं। क्तवतु प्रत्यय वाले शब्दों के अंत में पुल्लिंग में तवान, देखिए दिया गया क्तवतु प्रत्यय वाले शब्दों के अंत में पुल्लिंग में तवान, तवंतौ, तवंतः और स्त्रीलिंग में तवती, तवत्यो, तवत्यः जुड़ते हैं। अब जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है लंग लकार का प्रयोग और क्तवतु का प्रयोग दोनों में है। पुल्लिंग एक वचन में राम अगच्छत, इसका क्तवतु प्रत्यय में बनाया गया तो राम गतवान, दोनों का अर्थ एक ही होगा, राम अगच्छत।
आ, उसके बाद स्त्रीलिंग में बनाया गया सीता अगच्छत और क्तवतु प्रत्यय में सीता गतवती। अभी ऊपर आपने पढ़ा था, अगर पुल्लिंग शब्द होगा तो तवान और स्त्रीलिंग में होगा तो तवती। तो देखिए यहाँ पे है ना गत वान तवान लगा, वैसे ही स्त्रीलिंग में अगर बनाया गया है तो इसमें क्या आ गया, तवती। ओके, अब देखिए फिर है <clears throat> पुल्लिंग में बनाया गया एक वचन त्वम अलिख, इसी का क्तवतु प्रत्यय में त्वम लिखितवान। स्त्रीलिंग में अगर लड़की के लिए होगा तो त्वम अपश्य और इसमें त्वम दृष्टवती। फिर आइए पुल्लिंग बहुवचन में वयम अपठाम और इसमें वयम पठितवन्तः। स्त्रीलिंग में वयम अखादाम और इसमें आ जाएगा वयम खादितवत्यः। ओके, <clears throat> इसके बाद चलिए अब मैं आपको आगे ले चलूं। देखिए दिया गया है पाठ में आपने उकारांत पुल्लिंग शब्द शिशु, यह उकारांत है, का प्रयोग देखा। शिशु जैसे सभी उकारांत पुल्लिंग शब्दों के रूप साधु के समान चलते हैं, वह भी उकारांत हो गया। अब यहाँ पे देखिए अभ्यास में मैंने लिख भी दिया है, आप इसे देख करके अपने ये बुक में जो है अपने पुस्तक में इसे पूरा कर सकते हैं। अभ्यास में है, जैसे प्रश्न संख्या एक संस्कृत में उत्तर दें तो मैंने यहाँ पे आपको पूरा कर दिया, आप इसे देख करके और फिर लिख सकते हैं और इसे समझ सकते हैं। फिर है आगे दूसरा नंबर है, ये संधि विच्छेद करें, यह भी मैंने यहाँ पे कर दिया है। स्वाहारात स्वजोड़ाहारात तत्रागतवान तत्र जोड़ागतवान गृद्धो, देखिए गृद्धो अवदत तो गृद्ध गृध्र जोड़ अवदत अतीव तो अति जोड़ ईव अत्रो देखिए अतोत्र अतोत्र अर्थात अतः जोड़ अत्र सो अवदत सह जोड़ अवदत। वैसे ही फिर आगे है प्रश्न संख्या तीन में निम्नलिखित वाक्यों को बहुवचन में बदलें। यहाँ पे बहुवचन में बदलना है, वो मैंने लिख दिया, आप देख करके इसे उतारिए। फिर इसके आगे है निर्देशानुसार शब्द रूप लिखें। शब्द रूप लिखना है खग का पंचमी विभक्ति, तो मैंने यहाँ पे कर दिया है खगात खगाभ्याम खगेभ्य। शिशु का द्वितीय विभक्ति शिशुम शिशु शिशून। भय का तृतीया विभक्ति में तो भयेन भयाभ्याम और भयहि। गुरु का चतुर्थी विभक्ति गुरुवे गुरुभ्याम गुरुभ्यः।
फिर है, उचित शब्दों से रिक्त स्थानों की पूर्ति करें। इसमें देखिए मैंने आपको आंसर में टिक लगा दिया है, आप इसे देख करके पूरा कीजिए। फिर इसके आगे निम्नलिखित शब्दों से वाक्य गठन करें। आप वाक्य कुछ भी बना सकते हैं अपने मन से, जैसे आगतवान। <clears throat> आगतवान का अर्थ होता है आया, मैंने यहाँ पे लिख दिया है वृक्षस्य अधः एकः मार्जारः आगतवान। वैसे है खग शिशु, खग शिशु का अर्थ होता है पक्षी, पक्षी का बच्चा। तो देखिए खग शिशु कोलाहलम कृतवान। इसके बाद है अवदत, अवदत का अर्थ होता है बोला। सह अवदत कह त्वम प्रतिदिनम अर्थात प्रत्येक दिन। तो अहम प्रतिदिनम गंगायाम जले स्नानम करोमि। फिर है खादितवान अर्थात खाया, तो मार्जारः खग शिशून खादितवान। फिर प्रश्न संख्या सात में है संस्कृत में अनुवाद करें, वो भी मैं यहाँ पे लिख दिया हूँ इसको, आप वैसे मैं पढ़ के भी बता देता हूँ। देखिए पहाड़ पर एक सेमल का पेड़, ये यहाँ पे जो दिया गया पहाड़ पर एक सेमल का पेड़ था, तो इसका जो बनाएंगे पर्वते एक सालमली वृक्ष आसीत, वहाँ एक गिद्ध रहता था, तो इसका बनाएंगे तत्र एक गृध्रः वसति स्म, गिद्ध का नाम जरदगव था, गृध्रस्य नाम जरदगवः आसीत्। इसके बाद अहिंसा सबसे बड़ा धर्म है, ये तो बिल्कुल आसान है, आप लोग पढ़े हुए भी हैं। अहिंसा परमो धर्मः। दीर्घकर्ण एक विलाप था, दीर्घकर्ण एक मार्जारः आसीत्। अनजान को आश्रय नहीं देना चाहिए, तो ये अभी मैंने कहानी में आपको पढ़ाया अंत में, अज्ञात कुलशीलस्य वासो देयो न कस्यचित। ओके, <clears throat> तो अभी मैंने आपको संस्कृत का पाठ ये चार जो है <clears throat> गृध्र, ये गृध्रमार्जारकथा के बारे में बताया। तो मैं उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो को देखकर और सुनकर आप सभी बच्चे इस पाठ को अच्छी तरह से समझ लिए होंगे। Okay, thank you.